टीवी सीरियल Anupamaa Ki Kahani में लीप के बाद बहुत कुछ बदल चुका है। कई पुराने किरदार हटाए जा चुके हैं और नए किरदारों को शो में जगह दी गई है। पहले कहानी अनुज और अनुपमा के इर्द गिर्द घूम रही थी, वही अब चीज़ें काफ़ी हद तक नए किरदारों पर शिफ्ट हो गई है। हालांकि कहानी का मुख्य किरदार अभी भी अनुपमा ही है। सीरियल के बुधवार के एपिसोड में दिखाया जाएगा कि जानकी बेन के साथ अनु की रसोई में काम करने वाली एक वर्कर का एक्सीडेंट हो जाएगा। अनुपमा हॉस्पिटल जाएगी और इस वर्कर के लिए ब्लड डोनेट करेगी। अनुपमा इस वर्कर की एक छोटी सी बच्ची को अपने साथ ले आएगी और उसकी मां की तबीयत ठीक होने तक अपने ही साथ रखने का फैसला करेगी। अनुपमा की बेटी राही यह सब देख रही होगी और उसे इस बच्ची में अपने बचपन की झलक नजर आएगी। वह जाकर इस बच्ची को हिम्मत देगी और उसे हंसाने की कोशिश करेगी। इस छोटी बच्ची का नाम राधा है, लेकिन वह कहानी में अनुपमा और राही की जिंदगी किस तरह आगे बदलेगी यह हमें जल्द ही पता चलेगा। कहानी का नया प्रोमो वीडियो भी जारी कर दिया गया है, जिसमें दिखाया गया है कि अनुपमा और राही के बीच फिर एक बार इंटेंस सिचुएशन बनेगी। अनुपमा को पता चलेगा कि माही जब राही के साथ अपने रिश्ते ठीक करने की कोशिश कर रही होगी तब राही उसके साथ बुरा बर्ताव करेगी। दरअसल माही आंगन में राही को यह सब बता रही होगी कि शादियों का एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रैक्ट आया है और उसने राही के लिए टेंडर फॉर्म भर दिया है। इस पर राही गुस्सा होते हुए कहेगी कि तुम कौन होती हो फॉर्म भरने वाली। राही अपनी माँ के सामने कहेगी कि अनु की रसोई मेरी है। तब अनुपमा अपनी दोनों बेटियों को समझाएगी कि दोनों मिलकर साथ में काम करेंगे, लेकिन राही इस बात पर असहमति जताते हुए कहेगी कि साथ नहीं काम कर सकते। वह कहेगी कि आपका तरीका अलग है और मेरा तरीका अलग है, अगर आपको खाना बनाना है तो आप अलग बनाइए। दरअसल अनुपमा का बेटा तोशु अब राही के कान भर रहा है और उसे यह समझा रहा है कि अनुपमा की वजह से ही यह बिजनेस आज तक आगे नहीं बढ़ सका है। तोसु भला बनकर राही की नज़र में उसकी माँ को बुरा और उसे होशियार बता रहा है। उसका कहना है कि अनुपमा की उम्र हो गई है और उनकी उम्र में काम करने का जोश नहीं रह जाता है। प्रोमो वीडियो में दिखाया गया है कि अनुपमा की बेटी राही अपनी माँ से कहेगी कि वह और अनुपमा अलग-अलग खाना बनाएंगे और जो इस कंपटीशन में जीत जाएगा तो अनु की रसोई में उससे ज़्यादा हिस्सेदारी राही की रहेगी। अनुपमा यह चुनौती स्वीकार कर लेगी, लेकिन आखिर इस मुकाबले का नतीजा क्या होगा यह तो हमें अपकमिंग एपिसोड में पता चलेगा। इस अपडेट पर आपका क्या कहना है कमेंट कर हमें जरूर बताएं। बॉलीवुड और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए ABV entertainment.